मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ दात साफ करने के लिए टूथ ब्रश मत करो खर्चा बचेगा हम आजकल टूथ पेस्ट करते हैं कॉल गेट, क्लोज अप, पेपसिडेंट, सिभा का फॉरेंस यह बड़े महंगे हैं, 30 रुपए का 100 ग्राम, 300 रुपई किलो हुआ कि नहीं? गाय का घी 200 रुपई किलो, टूथ पेस 300 रुपई किलो क्या मुर्ख लोग हैं इस देश के पड़े लिखे? सुपर इडियेट! वो क्या करते हैं 200 रुपई के लोग गाए का घी नहीं खाते और 300 रुपई के लोग का पेस्ट रगड के दांतों पे थूखते हैं वो कहते हैं हम बड़े स्मार्ट है मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो क्या करें मैं का दो यह 300 रुपई किलो का पेस्ट इसको थूखते क्यों इसी को रोटी पर लगा लगा के खालो गाई के गी से तो महंगा है कितना फल तू खर्चा कर रहा है 300 रुपई किलो का पेस्ट मैंने एक दिन हिसाब निकाला था एक आदमी रोज जो ब्रश करता है न सबेरे का तो एक बार के ब्रश में देड़ से दो ग्राम टूथ पेस्ट इस्तेमाल होता है अगर वो आदमी 60 साल तक अपनी जिन्दगी के 60 साल तक ब्रश करता रहे तो एक आदमी का टूथ पेस्ट का खर्चा एक लाक चाली सजार रुपया आता है 60 साल तक एक पेस्ट आता है 100 ग्राम 30 रुपय का जिन्दगी में वो जितने पेस्ट St hardware करेगा 60 साल में उसका हिसाब जोड़ा एक लाक चाली सजार के आजपास खर्चा क्या फाल्तू खर्चा है बंद करो ये इसकी कोई जरूरत नहीं है ब्रश को पेस्ट लगा के लगणने की कोई जरूरत नहीं है फोकट का काम करो दातुन करो दातुन बागवट जी ने कॉल गेट के लिए मना किया है कॉल गेट था ही नहीं तो लिखा भी नहीं है उन्होंने कहा है कि आप नीम का दातुन करें और नीम से भी अच्छा एक दातुन उन्होंने बताया मदार, मदार समझते हैं, मदार का एक पेड़ होता है वो कहते हैं, नीम से भी अच्छा है क्योंकि वो और ज़्यादा कशाय है, और ज़्यादा तिक फिर एक है बबूल फिर एक है अरजुन, अरजुन की छाल आपने पिया ना, अरजुन की दातुन भी होती है तो ऐसे वारे वरक्ष उन्होंने बताए है, नीम है, मदार है, अरजुन है फिर ये जो हता है आम, आम, बबूल है, आम है, अमरूद है ऐसे बारे वरक्षों का उन्होंने वरनन किया है कि इनकी दातू नहीं करना इसकी आगे तेरवे वरक्ष की नहीं और वो डिटेल लिखा है किताब में आप ले सकते जब उन्होंने आगे लिखा है वो मैं अभी बता दू वो ये कहते हैं कि जीवन में जो रितू है रितू गर्मी है फिर सर्दी है फिर बरसाथ है तीन तो मुख्य रितू है फिर इनकी उपरितू है तो छे हो जाती है शरद है शशिर है वसंत है तो मोटा मोटा बता देता हूँ जादा बारी का आपको याद नहीं रहेगा वो ये कहते हैं कि जब गर्मी का सीजन है गर्मी माने अपरेल से शुरू कर लीजे, उगादी, उगादी से शुरू कर लीजे, नहीं तो आप मकर संक्रांती से ही मान लीजे, तो मकर संक्रांती से लेकर जब तक गर्मी है माने बारिश नहीं होती, तब तक नीम के दातों की बात कही उनों, तो इसमें चैतर भी आएग तो वो समय यही आता है जो बागवट जी का कैलकुलेशन क्यों यह जो समय है इसमें पित्व को भड़कने से बचाने में सबसे बड़ी मदद यह करेगा नीम तो नीम का दातन, नहीं तो बबूल का दातन, नहीं तो मदार का दातन, लेकिन गर्मियों में सबसे अच्छा नीम है, दूसरा सबसे अच्छा बबूल है, गर्मियों में, और सर्दियों के दिन में सबसे अच्छा दातन है, अमरूद, अमरूद के पेड़ का दातन, सर्दिय का असानी से मिल जाएगा और फिर ज्यादा बारिश के दिनों में जो वो बोलते हैं तो आम का भी कर सकते हैं अर्जुन का भी कर सकते हैं और आप बोलेंगे जी पूरी जिन्दगी अगर नीम का इदातुन करें तो कर सकते हैं तीन महीने लगातार करके थोड़े दिन छोड़ देना फिर तीन महीने कर लेना वो थोड़े दिन छोड़ने का नियम दियान रखना तो फिर आप बोलें थोड़े दिन छोड़ दिया तो क्या करें उस दिन दंत मंजन कर लेना दंत मंजन के लिए वो यह कहते हैं कि आप जिस तेरिया में रह रहे हैं वहां का तेल और जिस छेत्र में रह रहे हैं वहां जो उपलब्द लवन माने नमक और जिस छेत्र में रहे हैं वहां की उपलब्द हल्दी ये तीनों मिलाकर आप पाउडर बनाके दांत पे घिस सकते हैं ये बहुत अच्छा दंतमंजन उन्होंने मा आया है गाय के गोबर को सुखा कर जलाएं उसकी जो राखी है उसमें थोड़ा कपूर मिला दें थोड़ा सेंदा नमक मिला दें बहुत अच्छा दंतमंजन तीसरा वो कहते हैं कि यो त्रिफला चून मैंने बार बार आपको बोला है त्रिफला चून है तो इसको बारीक पीस है दंतमंजन के लिए बारीक पीसना और खाने के लिए मोटा पीसना तो बारीक त्रिफला चून थोड़ा सेंदा नमक बस मिला के दात पे गिस है तो ये दं तो आप ये जरूर करें मनें टूथ पेस्ट बंद करें अब क्यों करें टूथ पेस्ट बंद बागवट जी और आधुनिक विग्यान को जरा जोड़ता हूं आप पित्त के असर में हैं जान लीजे सुबह सोकर उठेंगे तो मुह में पित्ती ही बरा हुआ है सबस्लाइमे अब यह असर ज्यादा है तो इसको कंट्रोल रखना है आपको तो इसलिए किया यह यह दातून अच्छी है लेकिन अगर आप ब्रश कर रहे है पेस्ट कर रहे है तो क्या है उसमें चीनी है चीनी है ना शुगर है अब वो सैक्रीन के रूप में है या किसी भी रूप में शुगर है और शुगर और पित्त का जगड़ा है तो सुबह उठते ही अगर आप पेस्ट कर रहे हैं जो मीठा है तो सर्वनाश है मीठा ब्रश मानि मीठा पेस्ट पित्त में मिलाएं तो पित्त को तो बिलकुल खराब करेगा ही और मुँ को भी खराब करेगा क्योंकि सुबह का मुँ आपका मीठे के असर में आया मीठे के असर में तो 101 परसंट चांसिज हैं कि आपके दाथ खराब होना जल्दी शुरू हो और मेरा अब्जर्वेशन है कि जो ज़्यादा पेस्ट कर रहे हैं उनी के दांतों में कीले सबसे ज़्यादा लग रहे हैं कीले लगना मने दांत खराब होना आप बंद करिये यह अच्छा नहीं विज्ञान के हिसाब से बहुत कराब और धर्म के हिसाब से तो और भी खराब है मैं कई बार यहां बोलके सबी काल गेट क्लोज अफ एपसोड जयसे टूथ्पेस्ट मरेहुए जानवरों की रिधियों से बन दो जैसे काल गेट बन रहा है मरेहुए सुर की हड़ीयों से यह प्रयोक शाला एम हो करके हम प्रमानित करने के बाद बोल रहें आप से क्योंकि मैं जानता हूं सामने वाली कंपणी मेरे किलाफ केस कर सकती है फिर भी मैं बोल रहा हूं कि कॉल गेट बन रहा है मरे हुए सुवर की हड्डियों से पैप सुडेंट बन रहा है मरे हुई गाय की हड्डियों से को आप सो जहन है तो इतना जान लिजे कि प्रत्यक्ष हिंसा का जितना पाप हैना परोग्ष हिंसा का पाप बी उत्ज strateg तो एक तो किसी कंपनी ने आपके लिए बनाया टूथपेस्ट माने उसने मारा जानवरों को उसमें से निकालने केलिए हड्डियां आपके लिए बनाया तो पाप आपके ऊपर उतना ही है जितना उस मारने वाले के ऊपर है तो कसाई का पाप अपने सिर पर क्यों लेना तो क्यों यह कॉल गेट क्लोज अप बंद कर दीजे दात उन पर आईए नहीं तो दंत मंजा दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें